तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास का उर्दू पढ़ने वाले हैं, चैप्टर नंबर 27, जो कि एक marsiya है। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिर marsiya किसे कहते हैं, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि नज़्म किसे कहते हैं, अफसाना किसे कहते हैं। तो आप लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि हाँ, हम लोग जानते हैं कि अफसाना क्या है, नज़्म क्या है, दास्तान किसे कहते हैं, गज़ल किसे कहते हैं, लेकिन ये marsiya क्या चीज़ है। तो समझिए यहाँ पर देखिए, marsiya जो है ना वो रेसा नाम के लफ्ज़ से मिलकर बना हुआ है। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ देता है कि marsiya किस लफ्ज़ से बना है, ऑप्शन में दिया रह, रहेगा क्या, रेसा, तो रेसा टिक कर दीजिएगा। तो marsiya जो है ना रेसा नाम के लफ्ज़ से बना है। और marsiya किसे कहते हैं ज़रा यहाँ पर समझिए। किसी इंसान की अगर मौत हो गई है तो उसकी मौत पर शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख कर रंज व गम का इजहार कर देना marsiya कहलाता है। मतलब शेर व शायरी के अंदाज़ में जो लिख कर गम का इजहार किया जाता है ना, जिस इंसान की भी मौत हुई है उसके मौत पर शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखकर गम का इजहार कर देना, उस लिखे हुए को कहते हैं क्या, marsiya. ठीक है, अगर मेरी मौत हो जाती है तो मेरी मौत हो जाने के बाद मेरे ऊपर अगर शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखकर रंज व गम का इजहार किया जाता है तो उस लिखे हुए को क्या बोला जाएगा, marsiya. लेकिन पहले के ज़माने में नॉर्मली ऐसा माना जाता है कि marsiya जो है ना दो प्रकार का होता है, एक तो marsiya नॉर्मल और दूसरा होता है शख्सी marsiya. पहले ये माना जाता था, इनफैक्ट अभी भी माना जाता है कि marsiya वाकई में उसको कहते हैं जो करबला में शहीद होने वाले जितने भी लोग हैं ना उनके ऊपर लिखा गया हो, यानी कि करबला में शहीद होने वाले जितने भी लोग हैं तो उनकी मौत का इजहार शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख कर कर देना, उसको वाकई में कहते हैं marsiya. और शख्सी marsiya अगर किसी शख्स यानी कि किसी इंसान की मौत पर जो marsiya लिखी जाती है, यानी कि शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख कर जो गम का इजहार किया जाता है, उसको कहते हैं शख्सी marsiya. लेकिन नॉर्मली जो है ना अगर किसी इंसान की ज़िंदगी, इंसान की मौत हो जाती है और उस पर शख्सी marsiya लिखा जाता है तो नॉर्मली उसको marsiya ही कहते हैं। ठीक है, उसी तरह ये जो चैप्टर है ये क्या है, एक marsiya है। चैप्टर का नाम देखिए, yarabchamanenazamkogulzareeramkar। yarabchamanenazamkogulzareeramkar। और लिखने वाले कौन है, यानी कि इस चैप्टर के शायर कौन है, वो है meer babar ali anis। तो सबसे पहले हम लोग meer babar ali anis के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझेंगे, क्योंकि आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर उठा कर देख लीजिए, इसके पिछले साल उसके पिछले साल जितना भी प्रीवियस ईयर का जितना भी क्वेश्चन पेपर है सारा का सारा क्वेश्चन पेपर इकट्ठा करके और उठाकर पलट पलट कर देख लीजिए। इस चैप्टर से, इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछा गया है ना, तो और कहीं से नहीं, meer babar ali anis के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है उन सभी डिटेल्स में से ही पूछा है। यानी कि इस चैप्टर, ये जो marsiya है, marsiya से क्वेश्चन नहीं पूछा गया है बल्कि meer babar ali anis से पूछा गया है। इनके बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है ना, बस यहीं से आता है और वो सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ, बस यहीं से आप लोगों का क्वेश्चन आएगा। तो हर एक पॉइंट meer babar ali anis के बारे में आप लोग ध्यान से समझिएगा और याद रखिएगा। ठीक है, और फिर मैं यार जब मीर, meer babar अनी, इनका अजीब नाम है, मतलब meer babar ali anis। ठीक है, तो meer babar ali anis के बारे में जब हम लोग समझ जाएंगे टोटल डिटेल्स, तब मैं ये marsiya पढ़कर इसके प्रत्येक लाइन का अर्थ आप लोगों को समझाऊंगी। marsiya से यानी कि इस marsiya से क्वेश्चन तो पूछता नहीं है, लेकिन हो सकता है कि सब्जेक्टिव में खुलासा करने के लिए पूछ दे। इस marsiya से कोई दो लाइन या फिर चार लाइन उठा दे और बोलेगी कि इसका तशरीह कीजिए, तो इसीलिए मैं तशरीह करूंगी मुंह से बोलकर, ठीक है। तो प्रत्येक लाइन को पढ़कर खुलासा करूंगी यानी कि अर्थ समझाऊंगी। लेकिन चलिए सबसे पहले meer babar ali anis के बारे में समझ लेते हैं। So now without any delay let's go to start. और हाँ, आप लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। लाइक करने में आप लोग बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हैं। देखिए आप लोग लाइक करें, जो कुछ भी मैं आप लोग को समझा रही हूँ ना, अगर समझ में आ रहा है तो लाइक तो बनता है, लाइक करें ज़रूर और दूसरों तक भी शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए स्टार्ट करते हैं। meer babar ali अना, meer babar ali anis का रियल नेम meer babar ali anis ही है, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। इनकी पैदाइश 1802 ईस्वी में हुई थी यूपी के शहर फैज़ाबाद के मोहल्ला गुलाबबाड़ी में। याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है कि meer babar ali anis की पैदाइश कहाँ हुई। ऑप्शन में या तो यूपी दिया रहेगा उत्तर प्रदेश, या तो फैज़ाबाद दिया रहेगा, या तो गुलाबबाड़ी दिया रहेगा, लेकिन ज़्यादातर मोहल्ला गुलाबबाड़ी ही देता है, ठीक है। तो आप लोगों को जहाँ से भी क्वेश्चन पूछे सही आंसर पता होना चाहिए और सही आंसर टिक करके आना है। तो याद रखिएगा meer babar ali anis की पैदाइश 1802 में यूपी के शहर फैज़ाबाद के मोहल्ला गुलाबबाड़ी में हुई थी, ठीक है। और ये एक ख़ानदानी शायर थे, यानी कि इनके ख़ानदान के सभी लोग शायर थे और उसी तरह ये भी एक शायर बन गए, शायर निकले, है ना। meer babar ali anis के वालिद यानी कि पिताजी का नाम था मीर मुस्तहसन खलीक, ठीक है। दादाजी का नाम था मीर गुलाब गुलाम हुसैन हसन, मीर गुलाम हुसैन हसन, ठीक है। और इनके पर दादाजी का नाम था मीर गुलाम हुसैन। और ये तीनों लोग जो थे ना, इनके पिताजी, दादा, परदादा, ये सभी लोग शायर थे, क्योंकि meer babar ali anis ख़ानदानी शायर थे इसी वजह से। और ये बचपन में ही शेर व शायरी करना शुरू कर दिए थे, क्योंकि इनका माहौल, घर का माहौल जो था ना वो शायराना था, सभी लोग शेर व शायरी में लगे हुए थे, इसीलिए बचपन से ही इनको शेर व शायरी में दिलचस्पी मिल गई, ठीक है। और दिलचस्पी होने की वजह से ये बचपन से ही शेर व शायरी करना स्टार्ट कर दिए थे, ठीक है। इब्तदाई तालीम घर पर ही ये हासिल किए, जो भी शुरुआती शिक्षा होता है वो घर पर मिला था इनको। और ज़्यादातर इनकी माँ जो है ना इब्तदाई तालीम दी थी, जो भी शुरुआती शिक्षा होता है पढ़ाने लिखाने के काम इनको अपनी माँ से मिला था। और फर्स्ट टीचर तो अपनी माँ ही होती है, ठीक है। तो वही हुआ था meer babar ali anis के साथ। इनकी माँ जो है बहुत ज़्यादा स्टार्टिंग में शुरुआती शिक्षा देने में बहुत ज़्यादा हेल्प की थी। और उसके बाद से मौलवी मीर नजफ़ अली, मौलाना हैदर अली और मुफ्ती मोहम्मद अब्बास, ये तीनों मौलवी मौलाना से Meer babar ali जो है ना आगे की तालीम हासिल किए थे, ठीक है, ये याद रखिएगा। इब्तदाई तालीम घर पर किससे? अपनी माँ से, और उसके आगे की पढ़ाई ये किए थे मौलवी मीर नजफ़ अली, मौलाना हैदर अली और मुफ्ती मोहम्मद अब्बास, ठीक है, याद रखना है। यहाँ से ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है कि Meer babar ali anis के उस्ताद का नाम क्या है, इन तीनों उस्ताद में से किसी एक का नाम दे देगा, या फिर इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है कि Meer babar ali anis के उस्ताद दर्ज ज़ैल में से कौन नहीं है, और इन तीनों का नाम दे देगा तीन ऑप्शन में, और एक ऑप्शन में ऐसा मौलवी या फिर मौलाना का नाम देगा, उस्ताद का नाम देगा जो कि Meer babar ali anis के उस्ताद नहीं है, उसको आप लोगों को टिक कर देना है। जहाँ से भी क्वेश्चन घुमा फिरा कर पूछे आप लोगों को आंसर सही टिक करना है, इसीलिए हर एक एक पॉइंट मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ। बोर्ड पर लिखा गया हर एक एक लफ्ज़ आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। आगे बढ़िए, 12 बरस की उम्र से ही ये शेर व शायरी करना स्टार्ट कर दिए थे। सोचिए, 12 साल की उम्र से ये शेर व शायरी लिखना स्टार्ट कर दिए थे, और स्टार्टिंग इन्होंने गज़ल से की। स्टार्टिंग में ये marsiya नहीं लिखते थे, ये स्टार्टिंग में शेर व शायरी किस चीज़ से, किस सिन्फ से स्टार्ट किए? गज़ल से। गज़ल पहले लिखा करते थे स्टार्टिंग में, इब्तदा में। फिर उसके बाद से इनके पिताजी बोले, Meer babar ali anis के वालिद मीर मुस्तहसिन खलीक जो है ना, उन्होंने कहा कि बेटा तुम सलाम पढ़ना शुरू करो और सलाम लिखना भी शुरू करो। तो फिर अपने वालिद के कहने पर Meer babar ali anis सलाम भी पढ़ रहे थे। और इब्तदाई में जो है ना Meer babar ali anis का तखल्लुस वो था हज़ी। याद रखिएगा, शायर अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करता है, एक ख़ास नाम, उसी को कहते हैं तखल्लुस। तो इब्तदा में यानी कि शुरुआत में Meer babar ali anis का तखल्लुस क्या था? हज़ी। लेकिन आगे जाकर नासिख के मशवरे पर, यानी कि नासिख अज़ीमाबादी जो है ना, वो Meer babar ali anis को मशवरे दिए और बताएं कि देखो तुम्हारा जो तखल्लुस है ना वो उतना सूटेबल नहीं है, तुम अपना तखल्लुस चेंज करके अनीस रख लो। तो इसीलिए Meer babar ali anis क्या किए, नासिख के मशवरे पर अपना तखल्लुस चेंज करके अनीस तखल्लुस लगाना स्टार्ट कर दिए, यानी कि अपना तखल्लुस बदल दिए और अनीस लगा दिए। तो अब इनके शेर व शायरी के लास्ट लाइन में अगर मीर, Meer babar ali anis का आप लोग शेर व शायरी पढ़ेंगे ना तो लास्ट लाइन में अनीस लिखा हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अनीस ये तखल्लुस स्टार्ट कर दिए थे लगाना। और उसके बाद से याद रखिएगा Meer babar ali anis के हम असर का नाम मिर्ज़ा सलामत अली तबीर है। हम असर कहते हैं मिर्ज़ा उस ज़माने के शायर को, जैसे कि Meer babar ali anis जिस ज़माने में शेर व शायरी लिखा करते थे उस ज़माने के और कौन से शायर हैं, तो वो थे मिर्ज़ा सलामत अली दबीर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ज़िंदगी भर किसी दरबारी से मुंसलक नहीं हुए, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप बोल सकते हैं, क्वेश्चन यहाँ से भी पूछ सकता है। ज़िंदगी भर ऐसे बहुत सारे शायर होते हैं ना कि किसी दरबारी में जाकर, पहले के ज़माने में होता था बादशाह के दरबार में जाकर और बहुत सारे शायर शेर व शायरी करते थे, बादशाह की तारीफ़ में कसीदा वगैरह कहा करते थे और बादशाह से इनाम पाते थे, ठीक है, इनाम लेते थे। लेकिन Meer babar ali anis एक ऐसे शायर हैं जो ज़िंदगी भर किसी भी दरबार से मुंसलक नहीं हुए, यानी कि किसी भी दरबार में जाकर ये शेर व शायरी नहीं किए थे, किसी की बादशाह के दरबार में जाकर ये दरबारी नहीं बने थे। याद रखना है, ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि Meer babar ali anis नहीं, वो कौन सा शायर है जो ज़िंदगी भर किसी दरबार से मुंसलक नहीं हुआ, और ऑप्शन में दिया रहेगा Meer babar ali anis, टिक कर देना है, ठीक है।
तो ये ज़िंदगी भर किसी दरबार में शेर व शायरी नहीं किए थे और ना ही किसी की तारीफ़ में ये कसीदा वगैरह कहे थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अट्ठारह सौ सत्तावन की तबाही तो आप लोग जानते ही हैं। अट्ठारह सौ सत्तावन की तबाही के बाद लखनऊ से बाहर निकलकर मजलिसें पढ़े। अठारह सौ सत्तावन की बहुत बड़ी क्रांति हुई थी, आप बोल सकते हैं भारत की प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी। और उसी की तबाही के बाद जो है ना meer babar ali anis जो है लखनऊ से अब बाहर निकल कर शेर व शायरी करना स्टार्ट कर दिए थे। पटना, हैदराबाद, बनारस और इलाहाबाद जगह जगह पर ये शेर व शायरी जाकर सुनाया करते थे, लिखा भी करते थे। तो चारों तरफ इनके शेर व शायरी के चर्चे जो है ना बढ़ते चले गए। और उसके बाद से लास्ट में इनके इंतकाल की बात कर लें तो meer babar ali anis का इंतकाल हो गया था 10 दिसंबर अट्ठारह सौ चौहत्तर ईस्वी को लखनऊ में। ठीक है, कहाँ पर? लखनऊ में। यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा की पॉइंट मैं लिख दी हूँ जो कि आप लोगों के एग्जाम में हो सकता है पूछ दे, क्योंकि बहुत बार पूछा भी गया है इसी वजह से। marsiya तो मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि किसी भी इंसान की मौत पर रंज व गम का इजहार करते हुए शेर व शायरी के अंदाज़ में रंज व गम का इजहार कर दिया जाए लिख कर, तो उसको कहते हैं marsiya. तो सबसे पहला marsiya कौन सा है, सबसे पहला marsiya किसने लिखा, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ देता है कि सबसा, सबसे पहला marsiya निगार कौन है, यानी कि किसने सबसे पहला marsiya लिखा, तो वो थे सैयद शाह अशरफ बियाबानी। ऑप्शन में दिया रहेगा, टिक कर देना है। अगर क्वेश्चन पूछे कि सबसे पहला marsiya कौन सा है तो वो है नौ सरहार, याद रखिएगा सबसे पहला marsiya नौ सरहार। और इस नौ सरहार को किसने लिखा था? सैयद शाह अशरफ बियाबानी ने, 1503 ईस्वी में ये प्रकाशित हुआ था। ठीक है, और एक और क्वेश्चन पूछ देता है कि marsiya की तमहीद को क्या कहते हैं, चेहरा कहते हैं, ये ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है। ठीक, चलिए ये हो गया सारा डिटेल्स मी-, meer babar ali anis के बारे में जो आप लोगों के बुक में दिया गया था। हर एक पॉइंट मैं आप लोगों को बता दी। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यहाँ तक अगर समझ में आए तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आई है। और अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो तुरंत लाइक कीजिए, लाइक तो बनता है, लाइक कर दीजिए और इसी बात पर आप लोग शेयर कर दीजिए दूसरों तक। ठीक है, अब चलिए हम लोग समझते हैं yarabchamanenazamkogulzareeram कर इस marsiya को। ठीक है, इस marsiya को पढ़कर मैं और हर एक लाइन का अर्थ बताती हूँ, it means खुलासा करती हूँ। ठीक है, चलिए बहुत ही लंबा ये marsiya है तो कोशिश करूँगी ज़रा मैं फास्ट लेकर चलूँ। स्टार्टिंग में लिखे हैं meer babar ali anis कि yarabchamanenazamkogulzareeram कर, ऐ अब्र करम खुश्क ज़राअत पे करम कर, तू फैज़ का मुब्दा है तवज्जो कोई दम कर, गुमनाम को एजाज़ बयानों में रकम कर, जब तक ये चमक मेहर के परतौ से न जाए, अकलीम सुखन मेरे कलमरौ से न जाए। यहाँ पर म-, meer babar anis जो है ना, इनका कहना है कि या रब या खुदा चमन नज़म को गुलजार इरम कर, यानी कि ये जो नज़म का चमन है, ये जो दुनिया है, इस पर तू रहम कर, ऐ अब्र करम यानी कि ऐ करम के बादल। yarabchamanenazamkogulzareeram कर यानी कि बोला जा रहा है कि ऐ खुदा ये जो नज़म का जो चमन है इसको तू इस पर रहम कर, और इस पर जो धीरे धीरे इस दुनिया पर जो बुराई फैलती जा रही है ना, या खुदा इसको कम कर और इसको गुलजार एरम कर दे। यानी कि जन्नत के गुलजार एरम का मतलब समझिए कि जन्नत का एक बाग है, ठीक है। तो वही यहाँ पर Meer babar ali anis कहना चाहते हैं, या खुदा ये जो दुनिया है इस दुनिया पर बुराई फैलते जा रही है, या खुदा तो इस दुनिया पर करम कर, अपना रहम कर और इस दुनिया को एक जन्नत का बाग बना दे, ठीक है। मतलब इस दुनिया के लोगों को एक सही रास्ता दिखा दे। इस दुनिया के लोग गलत रास्ते पर बढ़ते चले जा रहे हैं और इस दुनिया पर क्राइम, बुराई वगैरह फैलती चली जा रही है, इसीलिए या खुदा तो इस दुनिया पर रहम कर और इस चमन नज़म को गुलजार एरम कर। ए अब्र करम, यानी कि ए करम के बादल, तू इस सूखी हुई ज़मीन पर करम कर, तू इस सूखी हुई ज़मीन पर रहम कर और बारिश बरसा दे ताकि इस सूखी ज़मीन में हरियाली आ सके और इस पर फसल उग सके और जिससे इस दुनिया के लोगों का पेट भर सके। तो फैज़ का मुब्दा है तवज्जो को ही दम कर, गुमनाम को एजाज़ बयानों में रकम कर। तो फैज़ का मुब्दा है पूरी दुनिया पर, या खुदा तेरा ही रहम है, तेरा ही करम है, तो इसीलिए खुदा तू मुझ पर भी करम कर दे, मैं भी गुमनाम हूँ, मैं भी गुमनाम की तरह इधर उधर हूँ, तू मुझ पर भी रहम कर दे और मेरे अंदर लिखने की ताकत, मेरे कलम में लिखने की ताकत दे दे, जब तक ये चमक महर के परतों से ना जाए, यानी कि जब तक सूरज से उसकी रोशनी ना जाए तब तक मेरे कलम से, मेरे हाथों से लिखने की कला, लिखने की ताकत ना जाए। यहाँ पर अपने लिए खुदा से दुआ कर रहे हैं Meer babar ali anis कि या खुदा तू फैज़ का मुब्दा है, चारों तरफ तेरा ही रहम है, तेरा ही करम है, इस दुनिया में जहाँ पर भी देखो तेरा ही करिश्मा नज़र आता है, और इसीलिए या खुदा मैं गुमनाम हूँ, तू मुझ पर भी रहम कर दे। और जिस तरह इस सूरज से, जब तक इस सूरज से उसकी रोशनी नहीं जाती है तब तक या खुदा मेरे भी कलम और मेरे भी हाथ से ये लिखने की कला, ये लिखने की ताकत न जाए। इस बाग में चश्मे है तेरे फैज़ के जारी, बुलबुल की ज़ुबां पर है तेरी शुक्रगुजारी, हर नखल बर, हर नखल बर, हर नखल बरामंद है या हज़रत बारी, फल हमको भी मिल जाए रियाज़त का हमारी, वगुल हो इनायत चमने तबे नकू को, बुलबुल ने भी सूंघा ना हो जिन फूलों की बू को। यहाँ पर बोला जा रहा है कि इस बाग में चश्मे, इस बाग में चश्मे है तेरे फैज़ के जारी। इस बाग में, बाग किसको कहा गया है? इस दुनिया को कहा गया है। Meer babar ali यानी इस बाग इस दुनिया को कहे हैं। बोल रहे हैं कि इस दुनिया में या खुदा तेरा ही फैज़ का चश्मा है, यानी कि तेरा ही करिश्मा नज़र आता है, तेरा ही, जिधर भी देखो तेरा ही करिश्मा, हर जगह। बुलबुल की ज़ुबां पर है तेरी शुक्रगुजारी, और जितने भी बुलबुलें हैं ना उनकी ज़ुबां पर तेरी ही शुक्रगुजारी है, यानी कि तुझको ही वो शुक्रिया अदा कर रही हैं कि इतनी खूबसूरत दुनिया और इतनी अच्छी खासी ज़िंदगी दे दी। हर नखल बरामंद है यह हज़रत बारी, यानी कि जितने भी फलदार पेड़ हैं ना उस पर फल या खुदा तूने ही अता फरमाया है। आजकल जितने भी फलदार पेड़ देखने को मिल रहे हैं उस पर फल या खुदा तूने ही दिए हैं, और इसीलिए या खुदा तू मुझको भी मेरी मेहनत का फल दे दे। वगुल हो इनायत चमन तबे नकू को, बुलबुल ने भी सूंघा ना हो जिन फूलों की बू हो। यानी कि इस बाग का मैं एक ऐसा फूल हूँ, इस दुनिया का मैं एक ऐसा इंसान हूँ जिसने कभी भी इस बुलबुल को सूंघा, बुलबुल ने भी सूंघा ना हो, यानी कि जिसने कभी भी मेरे को सूंघा ना हो। अपने आप को बोल रहे हैं एक गुल, यानी कि फूल की तरह बोल रहे हैं Meer babar ali anis कि या खुदा, मैं इस बाग का एक ऐसा फूल हूँ जिसको कभी भी आज तक किसी बुलबुल ने भी नहीं सूंघा हो, जिस फूल की बू को किसी बुलबुल ने भी नहीं सूंघा हो। या खुदा, मैं चाहता हूँ कि तू मेरी मेहनत का फल मुझको दे। तारीफ़ में चश्मे को समंदर से मिला दूँ, कतरे को जो दूँ आप तो गौहर से मिला दूँ, ज़र्रे की चमक मेहर मुनव्वर से मिला दूँ, खारों को नज़ाकत में गुले तर से मिला दूँ, गुलदस्ता मानी को नए ढंग से बांधूँ, एक फूल का मज़मून हो तो सौ रंग से बांधूँ। गर बज़्म की जानिब हो तवज्जो दम तहरीर, खिंच जाए अभी गुलशन फिरदौस की तस्वीर, देखे न कभी सोहबत अंजुम फल के पीर, हो जाए हवा बज़्म सुलेमान की भी तौकीर, यूँ तख्त हसीनान मानी उतर जाए हर उतर आए हर चश्म को परियों का अखाड़ा नज़र आए। यहाँ पर बोला जा रहा है अगर मैं लिखूँ ना, किसी की तारीफ़ लिखूँ, तारीफ़ में चश्मे को समंदर से मिला दूँ। अगर मैं लिखना स्टार्ट करूँ तो तारीफ़ को मैं फवारा जो होता है ना, फवारे को समंदर से मिला सकता हूँ। एक जो पानी का कतरा होता है ना, उसको मैं हीरे की चमक से मिला सकता हूँ, ज़र्रे की चमक मेहर मुनव्वर से मिला दूँ। एक कण कण जो होता है ना, उसकी चमक मैं चांद की चमक से मिला सकता हूँ। मेरे अंदर लिखने की इतनी कला है कि खारों को नज़ाकत में मैं गुलतर से मिला दूँ, यानी कि जो फूल के कांटे होते हैं ना, उसको मैं फूल से मिला दूँ, गुलदस्ता मानी को नए ढंग से बांधूँ। यानी कि मेरे अंदर इतनी ताकत है कि जब भी, भी मैं किसी भी चीज़, किसी भी टॉपिक के ऊपर कुछ भी लिखना स्टार्ट करता हूँ तो उसको नए ढंग से बांधता हूँ, यानी कि नए तरीके से यूनिक वे में लिखता हूँ। और एक फूल का मज़मून हो तो सौ रंग से बांधूँ। अगर एक किसी भी एक टॉपिक पर मैं लिखना स्टार्ट करूँ तो उस टॉपिक को सौ रंग से मैं बांधता हूँ, यानी कि उस टॉपिक के सौ रूप में दिखा देता हूँ। ठीक है, मतलब मेरे अंदर लिखने की इतनी ताकत है, इतनी कला है कि जब मैं लिखना स्टार्ट करता हूँ तो मानी की हसीनाएँ उतर आती हैं और हर चश्म को, हर पढ़ने वाले इंसान को, हर देखने वाले इंसान को परियों का अखाड़ा नज़र आने लगता है। यानी कि जब मैं लिखता हूँ तो मानीदार लफ्ज़ यूज़ करता हूँ, जिससे लगता है कि परियों का अखाड़ा नज़र आने लगता है। यानी कि जितने भी पढ़ने वाले लोग हैं, जब हमारे लिखे हुए को पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि मानी की हसीनाएँ उतर गई हैं और इस तरह परियों का अखाड़ा नज़र आने लगता है। यानी कि ढेर सारे मानीदार लफ्ज़ मेरे लिखे हुए में देखने को मिलते हैं। ठीक है, तायद का हंगाम है या हैदर सफदर, इमदाद तेरा काम है या हैदर सफदर, तो साहब इकराम है या हैदर सफदर, तेरा ही करम आम है या हैदर सफदर, तन्हा तेरे इकबाल से शमशीर बखफ हूँ, सब एक तरफ जमा है मैं एक तरफ हूँ। यहाँ पर हैदर सफदर हज़रत अली को बोल रहे हैं, बोल रहे हैं कि या खुदा, या खुदा नहीं, या हज़रत अली, बोल रहे हैं कि हज़रत अली आप, आप साहब इकराम हैं, आप ही का करम है इस दुनिया पर और आप हमेशा लोगों की मदद करते हैं और इसी वजह से सभी लोग एक तरफ तलवार लेकर शमशीर लेकर खड़े हैं और मैं भी अकेला हूँ और एक तरफ शमशीर लेकर खड़ा हूँ, बस आपकी ही मुझे मदद चाहिए, आपकी मेहरबानी होगी। सभी लोग जो है ना, सब लोग एक तरफ जमा हो गए हैं शमशीर लेकर और मैं एक तरफ खड़ा हूँ। इस पर मुझे आपका क्या चाहिए, मोटिवेशन चाहिए। नाकदरी आलम की शिकायत नहीं मौला, कुछ दफ्तर बातिल की हकीकत नहीं मौला, बाहम गुल व बुलबुल में मोहब्बत नहीं मौला, मैं क्या हूँ किसी रूह को राहत नहीं मौला। बोल रहे हैं यहाँ पर नाकदरी आलम की शिकायत नहीं मौला, अगर मुझे इस दुनिया में नाकदरी मिलती है, यानी कि मेरी कदर नहीं होती है, मेरी बेइज्जती होती है, तो कोई शिकायत नहीं है। या मौला या खुदा, मुझे तुझसे कोई शिकायत नहीं है अगर मेरी इस दुनिया पर कदर नहीं होती है तो। लेकिन कुछ दफ्तर बातिल की हकीकत नहीं मौला। लेकिन आजकल के लोग ऐसे हो गए हैं जो हकीकत को नहीं देख पा रहे हैं, हकीकत को नहीं देख पा रहे हैं। सभी लोग हकीकत से क्या है, बहुत दूर हैं। मतलब वो अंधेरे को रोशनी से क्या कर रहे हैं, अंधेरे को रोशनी मानने लगे हैं, वो हकीकत जान ही नहीं रहे हैं और इसी वजह से वो लोग सही फैसला नहीं रहे। मतलब आजकल के लोगों को हो क्या गया है, हकीकत जानने की कोशिश ही नहीं करते हैं, किसी भी किसी इंसान के कहे हुए पर विश्वास कर लेते हैं और उस हिसाब से चलना स्टार्ट कर देते हैं आंख बंद करके। हकीकत जानने की कोशिश आजकल के लोग क्यों नहीं करते हैं। बाहम गुल गुल में मोहब्बत नहीं मौला। और आजकल के गुल व बुलबुल में, आजकल ऐसी दुनिया हो गई है ना कि गुल व बुलबुल में मोहब्बत बाकी नहीं रह गया है। मैं क्या हूँ, किसी रूह को राहत नहीं मौला। मैं क्या हूँ, किस तरह का इंसान हूँ, रूह की राहत नहीं, यहाँ पर बोला जा रहा है। ठीक है, आलम है मुकद्दर कोई दिल साफ नहीं है, इस अहद में है सब कुछ है पर इंसाफ। यहाँ पर बोल रहे हैं Meer babar ali anis कि आजकल का ज़माना ऐसा हो गया है ना कि इस पढ़े लिखे दुनिया में किसी का भी दिल साफ नहीं है और इस अहद में, इस काल में सब कुछ है पर इंसाफ नहीं है। अभी का जो जनरेशन चल रहा है ना, इसमें जितने भी लोग हैं किसी का भी दिल साफ नहीं है और इस अहद में सब कुछ है लेकिन इंसाफ नहीं है। किसी इंसान को इंसाफ नहीं मिल पा रही है तो सब कुछ होने से क्या फ़ायदा, वही बोला जा रहा है। ज़रूरी नहीं है कि कोई इंसान किसी को दो थप्पड़ लगा दिया, पीट दिया तो उस इंसान में गलती है। हो सकता है जिसको पीटा है उसमें गलती हो, बस नज़रिए का फ़र्क हो। अगर आप पीटते हुए देखें तो आपको लगा होगा कि जो पीट रहा है उसमें गलती है, लेकिन जो इंसान को पीटा गया हो सकता है कि उसी में गलती हो, भले ही वो मासूम होने का एक्टिंग कर रहा हो। ठीक है, नेक व बद आलम में तामुल नहीं करते, आरिफ कभी इतना भी तजाहुल नहीं करते, खारों के लिए रुख तरफ़ गुल नहीं करते, तारीफ़ खुश इल्हानी बुलबुल नहीं करते, खामोश गोशे गोशी से दिलचूर हुए हैं, अस्को के टपक पड़ने से मजबूर हुए हैं, अलमास से बेहतर ये समझते हैं खज़फ़ को, दुर को तो घटाते हैं बढ़ाते हैं सदफ़ को, अंधेर यम है चांद बताते हैं कलफ़ को, खो देते हैं शीशे के लिए दुर्र नज़फ़ को, ज़ाए हैं दुर व लाल व दक्षा व अदन के, मिट्टी में मिलाते हैं जवाहर के सुखन को, सुखन के।
यहाँ पर कुल मिलाकर यही बात बोला गया है, meer babar ali anis कहता, कहना चाहते हैं कि इस जनरेशन में नेक व बद, अच्छाई बुराई में फ़र्क करना आजकल कोई जानता ही नहीं है। कोई भी इंसान नेक व बद में फ़र्क कर ही नहीं पा रहा है, क्या अच्छा है क्या बुरा है, फ़र्क कोई नहीं कर पा रहा है। और आज सभी लोग अंधेरे को रोशनी बता रहे हैं। देखा जाए तो चारों तरफ क्या है, अंधेरा है, लेकिन उसको लोग रोशनी समझ रहे हैं। अजीब सा ज़माना हो गया है। और ये सारी चीज़ों को देखते हुए ना आजकल के लोगों को इंसाफ नहीं मिल पा रहा है, सब किसी का भी साफ दिल साफ नहीं है। और इन सभी चीज़ों को देखते हुए मैं क्या हूँ, खामोश हूँ। और खामोश होने की वजह से, और ये जो खामोशी है ना, ये खामोशी मेरे, मेरा जो शीशा का दिल है उसको चूर चूर कर दी है। और इसके वजह से मेरे आँखों से असक अश्क जो है ना टपक पड़े हैं, यानी कि मेरे आँखों से आंसू निकल रहे हैं। इस तरह का अभी का जनरेशन देखकर मुझ-, मैं खामोश हूँ। और ये खामोशी की वजह से मेरा जो दिल है वो चूर चूर हो गया है, जो कि शीशा का दिल है वो चूर चूर हो गया है और मेरे आँखों से अश्क टपक पड़ने लगे हैं। और क्या ही बताया जाए, आगे देखिए क्या लिखे हैं, मैं पढ़ कर बता रही हूँ। ख्वाहा नहीं या कौत सुखन का कोई गो आज, एक मिनट मैं कहाँ चली गई, अच्छा ये है। क्या हो गए वो जौहरे यान सुखन एक बार, हर वक्त जो इस जिन्स के रहते थे तलबगार, अब है कोई तालिब न शनासा न खरीदार, है कौन दिखाएं कैसे किसे यह गौहर शहवार, किस वक्त यहाँ छोड़ के मुल्क अदम आए, जब उठ गए बाज़ार से गाहके तो हम आए, ख्वाहा नहीं या कौत सुखन का कोई गो आज, है आपकी सरकार तो या साहब मेराज, ए बास ईजाद जहाँ खल्क के सरताज, हो जाएगा दम भर में गनी बंदे मोहताज, उम्मीद इसी घर की वसीला इसी घर का, दौलत यही मेरी यही तोशा है सफ़र का। यहाँ पर बोला जा रहा है क्या हो गए वो जौहरे यानी सुखर एक बार, हर वक्त जो इस जिन्स के रहते थे तलबगार। बोल रहे हैं कि एक वक्त हमारा ऐसा था, meer babar ali anis एक तरह से अपने आप को ही बोल रहे हैं कि एक वक्त हमारा ऐसा था जब हमारी दुकान पर ढेर सारे लोग आते थे ख़रीदने के लिए सामान, ठीक है, बहुत सारे लोग तलबगार हुआ करते थे, मुझसे तलब किया करते थे, बहुत सारे लोग, ढेर सारे ग्राहक आया करते थे। लेकिन आज मेरा ऐसा वक्त आ गया है कि जब सभी लोग बाज़ार से सामान बेचकर अपनी दुकान बंद बंद कर बंद करके चले गए हैं, तब मैं लास्ट में आया हूँ और अब मैं सामान किसको दिखाऊँ, कोई तो हमारे पास आया ही नहीं ग्राहक। अब कौन सा ग्राहक है कि मैं उसको सामान दिखाऊँ, हो जाएगा किधर गया, है कौन दिखाए किसे यह गौर है शहवार, है कौन यहाँ, कोई नहीं है, मैं सबसे लास्ट में आया हूँ और इसीलिए कोई नहीं बचा है, अब मैं क्या करूँ। एक वक्त मेरा ऐसा था जो भीड़ लगी होती थी ग्राहक का, लेकिन एक वक्त ऐसा आ गया है जो कोई नहीं है, सब कुछ सन्नाटा है, वीरानी छा गई है, ठीक है। और इस वक्त मुझे हज़रत अली, हज़रत अली को बोल रहे हैं, आपसे ही उम्मीद है, आप हमेशा लोगों की मदद किया करते हैं, सभी लोग आप ही की साया में रहा करते हैं, आप पर लोग विश्वास करते हैं, आपसे उम्मीद रखते हैं, और इसीलिए मैं भी आप ही पर मोहताज हूँ, आप ही के घर से मुझे क्या है उम्मीद है, ठीक है, और दौलत यही मेरी यही है नौसा सफ़र का। मतलब इस इस वक्त मैं आप पर ही मोहताज हूँ, मुझे आपसे ही उम्मीद है और आपके घर से मुझे उम्मीद है, और यही मेरा जो है ना समझिए कि यही उम्मीद हमारी ज़िंदगी का सफ़र है। था जोश कुछ ऐसा ही जो दावा किया मैंने, खुद सरबा गरीबा हूँ कि यह क्या किया मैंने, इस कतरे नाचीज़ को दरिया किया मैंने, तकसीर बहल कीजिए बेजा किया मैंने। हाँ सच है कि इतनी भी तअल्ली न रवा थी, मौला यह यह कलेजे के फफूलों की दवा थी। यहाँ पर जो है ना meer babar ali anis मुआफ़ी मांग रहे हैं। स्टार्टिंग में बोले थे ना meer babar ali anis अपनी तारीफ़ किए थे कि अगर मैं लिखना स्टार्ट करूँ तो तारीफ़ में चश्मे को समंदर से भी मिला दूँ, यानी कि फव्वारे को समंदर से मिला दूँ, पानी के एक कतरा को मैं हीरे की चमक से मिला दूँ। स्टार्टिंग में अपनी तारीफ़ लिखे थे meer babar ali anis, तो उसकी माफ़ी अब यहाँ पर मांग रहे हैं कि वो मेरा एक जोश था जो दावा किया मैंने, मैं जोश में आकर इस तरह का दावा कर दिया और अपनी तारीफ़ कर दी कि मैं एक पानी के कतरा को हीरा की चमक से मिला सकता हूँ, फूल के कांटे को फूल से मिला सकता हूँ। ये क्या था, मेरे अंदर ये एक तरह से जोश था, जोश के वजह से मैंने दावा कर दिया। अब मैं क्या करूँ, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, एक कतरे नाचीज़ को, एक नाचीज़ कतरा को मैंने दरिया से मिलाने की बात कर दी। तकसीर बहल कीजिए या खुदा मुझे माफ़ कर दीजिए। हाँ सच है कि इतनी भी ताल्ली न रवा थी, मौला ये कलेजे के फफोलों की दवा थी। यानी कि हाँ ये सच है कि मैंने ये सारा बात कही, समंदर थी पानी के कतरे को समंदर से, हीरे के चमक से और फव्वारे को समंदर से मिलाने की बात कह दी। ये हाँ ये सच है, मैंने ये गलती की है, लेकिन क्या करूँ मौला, ये मेरे कलेजे की फफोलों की दवा थी। मैं उस वक्त बहुत ज़्यादा परेशान था और परेशानी में आकर मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था और इसी वजह से जोश में आकर मैंने ये सारा दावा कर दिया और इतनी बड़ी गलती कर दी। मुजरिम हूँ, कभी ऐसी ख़ता की नहीं मैंने, भूले से भी आप अपनी सना की नहीं मैंने, दिल से कभी मदह उमर की उमरा की नहीं मैंने, तकलीद कलाम जोहला की नहीं मैंने, नाज़ा हूँ मोहब्बत पे इमाम अज़ली की, सारी ये ताल्ली है हिमायत पे अली की। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हाँ मैं मुजरिम हूँ, कभी ऐसी ख़ता की नहीं, मैं आज तक ऐसी ख़ता नहीं की थी। अपने आप को बोल रहे हैं meer babar ali, मैंने आज तक ऐसी ख़ता नहीं की थी। हाँ मैं मुजरिम हूँ, मैं भूले से भी अपने आप की तारीफ़ नहीं की थी, आज तक अपने आप की खुद से तारीफ़ नहीं की थी, दिल से भी कभी मदह उमरा की नहीं मैंने, तकलीद कलाम जोहला की नहीं मैंने, और मैंने अब मैं अपने आप की कभी भी तारीफ़ नहीं किया हूँ, meer babar ali anis कह रहे हैं, और ना ही मैं किसी जाहिल इंसान की भी तारीफ़ किया हूँ, ना किसी की किसी दूसरे इंसान की सना की है, ना ही किसी कलाम की तारीफ़ की है, किसी जाहिल इंसान की कलाम की तारीफ़ की है। लेकिन हाँ आज मैं लिखते समय मेरे अंदर जोश आ गया, जोश में आकर मैंने ये दावा कर दिया और उस तरह की ख़ता कर दी। हाँ मैं मुजरिम हूँ, या खुदा मुझे माफ़ कर दे, नाज़ा हूँ मोहब्बत पे इमाम अज़ली की सारी तली हिमायत, अब मैं तेरे ही हिमायत पर हिमायत में रहना चाहता हूँ।
या हज़रत अली, मैं आप ही के हिमायत में रहना चाहता हूँ, मुझे आप ही से उम्मीद है, मैं भूल कर भी इस तरह की अब ख़ता नहीं करूँगा। कि हाँ मैं मुजरिम हूँ, इस तरह की ख़ता कर दी, लेकिन आज तक मैंने ऐसी ख़ता नहीं की थी, ये पहली बार थी और इसीलिए मैं मुजरिम हूँ, मुझे माफ़ कर दो, मैं आप ही के हिमायत में रहना चाहूँ चाहता हूँ, आप ही की सुरक्षा, आप ही के देख रेख में रहना चाहता हूँ। ठीक है, यहाँ पर हो जाता है कंप्लीट ये marsiya. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ज़्यादा टफ भी नहीं था। और इस चैप्टर से कोई भी दो लाइन अगर उठाकर मतलब पूछा तो नहीं गया, अगर पूछ दे तशरीह करने के लिए तो I hope आप लोग कर ही लेंगे तशरीह आसानी से, क्योंकि हर एक लाइन का पढ़कर मैं अर्थ बता दी। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा। और अगर आप अभी तक स्क्रीनशॉट नहीं लिए हैं तो फटाफट ले लीजिए स्क्रीनशॉट, कोई दिक्कत नहीं है। और वीडियो को शेयर अभी तक आप लोग नहीं किए हैं तो फटाफट शेयर कर दें अपने पड़ोसी। देखिए आप लोग के जितने भी कॉन्टैक्ट में लोग हैं चाहो तो आप शेयर कर दें, स्टेटस वगैरह लगा दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक ज़रूर करें। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।